गाइज एक बार आप इमेजिन करके देखो कि अगर आपके हाथ में इतनी ज्यादा ताकत आ जाए कि आपको कोई हरा ना सके, तो ऐसे हालात में आप सबसे पहले क्या करना चाहोगे? तो कुछ ऐसा ही होता है हमारे आज की इस कहानी के कैरेक्टर के साथ। तो मूवी की शुरुआत में हम मार्क नाम के एक आदमी को देखते हैं जो कि कोरिया में पंजे लड़ाया करता था, लेकिन फिलहाल मार्क यूएस में एक गार्ड की नौकरी कर रहा था। तब वहाँ पे मार्क के पास उसका एक दोस्त किम आता है जो उसे एक आदमी से पंजा लड़ाने के लिए कहता है। पहले तो मार्क उसे ऐसा करने से मना कर देता है, लेकिन आखिरकार किम अपने दोस्त को पंजा लड़ाने के लिए मना ही लेता है। लेकिन मार्क को जिस आदमी से पंजा लड़ाना था वो पहले से ही बहुत बड़ा चैंपियन था, जिस वजह से वहाँ पे कोई भी मार्क पे पैसा नहीं लगाना चाहता था। लेकिन जब वहाँ पे मैच स्टार्ट होता है तो वो बंदा मार्क का हाथ हिला तक नहीं पाता, पर मार्क उसे बहुत ही आसानी से हरा देता है, जिस वजह से किम वहाँ पे बहुत सारे पैसे जीत जाता है। लेकिन ये बात उस हारने वाले बंदे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और वो किम को वहाँ पे पीटने लगता है। लेकिन अपने दोस्त को बचाने के लिए मार्क भी उस पर हाथ उठा देता है, जिस वजह से उसकी गार्ड की नौकरी वहाँ पे चली जाती है। अब मार्क के पास कोई ऑप्शन ना होने की वजह से उसे एक स्टोर में गार्ड का काम करना पड़ता है। लेकिन एक दिन फिर से मार्क के पास किम का फोन आता है जो कि उसे कोरिया में होने वाले कॉम्पिटिशन के बारे में बताता है, जिस वजह से मार्क को भी ये बात ठीक लगती है और वो भी इस कॉम्पिटिशन को जीतने के लिए कोरिया जाने का डिसाइड करता है। उसके बाद मार्क जब कोरिया पहुंचता है तो किम उसे वहां पे लेने के लिए आता है, जिसके बाद ये दोनों रेस्टोरेंट में जाके खाना खाते हैं, जहां पे बैठ के ये दोनों बिजनेस की बातें भी करने लगते हैं। और यहाँ पे हमें ये भी पता चलता है कि किम मार्क का मैनेजर बन के यहाँ पे पैसे कमाना चाहता है। उसके बाद ये लोग पूरे दिन कोरिया में घूमते रहते हैं और रात होते के साथ ही ये दोनों एक क्लब में पहुंच जाते हैं। लेकिन क्लब जाने के बाद मार्क वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड की तरह साइड में खड़ा हो जाता है। उसके बाद किम मार्क से पूछता है कि क्या तुमने अपनी मॉम को कभी ढूंढने की कोशिश की, लेकिन मार्क यहाँ पे कहता है कि मुझे उनसे कोई मतलब नहीं है। और यहाँ पे हमें ये भी पता चल पाता है कि मार्क की मॉम ने उसके बचपन में ही उसे अनाथ आश्रम में छोड़ दिया था। उसके बाद मार्क अपने होटल रूम में जाता है, जहाँ पे उसे किम की तरफ से एक गिफ्ट मिलता है, जिसके अंदर एक फोन था और उसमें मार्क की मॉम की लोकेशन डली हुई थी। उसके बाद हम किम को देखते हैं जो कि यो नाम के एक खतरनाक गुंडे के पास जाता है और वो उससे बात करके मार्क पे पैसे लगाने के लिए कहता है। पहले तो यो को समझ में नहीं आता और वो गुस्से में किम को उल्टा लटका देता है, लेकिन जब किम उसे मार्क की वीडियो दिखाता है तो यो भी मार्क पे पैसे लगाने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन इससे पहले वो शर्त रखता है कि मार्क को मेरे हिसाब से जीतना या हारना होगा। वहीं दूसरी तरफ हम मार्क को भी देख पाते हैं जो कि उस लोकेशन पे पहुंच गया था जहां पे उसकी मोम रहती है। तभी अचानक से वहां पे दो छोटे बच्चे आ जाते हैं, जिसे देखने के बाद मार्क वहां से वापस जाने लगता है। जिसके बाद वो दोनों बच्चे अपनी मॉम के पास जाके बोलते हैं कि मॉम बाहर कोई आदमी आया था, और जब उसकी मॉम वहां से विंडो से बाहर देखती है तो मार्क वहां से वापस जा रहा था। तभी हमें पता चलता है कि इस लेडी का नाम सुमी है, जिसने यो नाम के गैंगस्टर से बहुत सारा कर्जा ले रखा है, जिस वजह से यो उसे बार बार फोन करके परेशान किया करता था। लेकिन अगली सुबह सुमी एक मॉल के अंदर मार्क और यो को एक साथ देखती है, क्योंकि यहाँ पे किम मार्क को यो से मिलवाने के लिए लाया था। उसके बाद हम चैंग नाम की एक आदमी को देखते हैं जो कि बहुत ज्यादा अमीर है और वो यो के साथ मिलके मैच में पैसे लगाया करता है। तब वहाँ पे सबके सामने मार्क का मैच स्टार्ट हो जाता है और मार्क वहाँ पे सबके सामने बड़ी ही आसानी से उस मैच को जीत के अपनी काबिलियत दिखाता है। और इनकी काबिलियत को देखने के बाद मार्क और किम को फाइव स्टार होटल के अंदर एक रूम मिल जाता है। तब किम के पास यो का मैसेज आता है और वो उससे कहता है कि कल की मैच में मार्क को पहले मैच को जीतना होगा और दूसरे मैच को हारना होगा। पहले तो किम को लगा कि ये काम काफी ज्यादा मुश्किल होगा, लेकिन जब वो मार्क को ये सारी बातें बताता है तो वो भी ये काम करने के लिए बड़ी आसानी से मान जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम सुमी को भी देख पाते हैं जो कि अपने बच्चों को स्कूल जाने के लिए तैयार कर रही थी, लेकिन यहाँ पे हमें पता चलता है कि सुमी के दोनों बच्चे मार्क के यहाँ आने से डर रहे थे, जिसपे सुमी अपने बच्चों से कहती है कि शायद मैं उन्हें जानती हूँ। और जब सुमी के बच्चे वहाँ से स्कूल के लिए चले जाते हैं तो सुमी एक पुरानी सी फोटो निकाल के देखने लगती है। तब सुमी के बच्चे भी घर के बाहर मार्क को देख लेते हैं और वो उससे कहते हैं कि आप यहाँ से चले जाओ वरना हम पुलिस को बुला लेंगे। लेकिन यहाँ पे मार्क भी उनको बच्चा समझते हुए उनको कुछ भी नहीं कहता। जिसके बाद मार्क एक बार फिर से पंजा लड़ाने के लिए जाता है, जहाँ पे एक खतरनाक कॉम्बो नाम का ग्रुप आया था और इनके ग्रुप में पंजा लड़ाने का कंपटीशन काफी टाइम से चलता आ रहा है, जहाँ पे बहुत ज्यादा शहर की भीड़ लगी हुई थी। लेकिन मार्क यहाँ पे बड़े ही आसानी से कॉम्बो ग्रुप को पहले राउंड में हरा देता है। वहीं हम सुमी को भी देख पाते हैं जो कि मार्क का कंपटीशन देखने के लिए आई थी। तभी सुमी के पास यो आ जाता है जो कि उसके पैसे ना लौटाने की वजह से उसे छेड़ने लगता है। अब दूसरे मैच को मार्क को हारना था, लेकिन जब मार्क देखता है कि यो सुमी को छेड़ रहा है तो जानबूझ के वो दूसरे मैच को भी जीत जाता है ताकि वो यो को नीचा दिखा सके। तब वहाँ पे यो मार्क से बहस करने लगता है और मार्क यो को धक्का दे देता है, लेकिन किसी तरीके से किम उन दोनों के बीच की फाइट को वहाँ पे रोक देता है। लेकिन बाद में जब किम को पता चलता है कि ये सब कुछ सुमी की वजह से हुआ था तो वो उससे मिलने के लिए जाता है, लेकिन तभी अचानक से वहाँ पे यो भी पहुंच जाता है जो कि किम को मारने लगता है। लेकिन तभी वहाँ पे मार्क भी पहुंच जाता है जो यो के सभी लोगों को वहाँ पे एक एक करके मारने लगता है। तभी वहाँ पे लड़ाई होने की वजह से पुलिस आ जाती है जो कि किम और मार्क को पकड़ के अपने साथ ले जाती है, जहाँ पे पुलिस किम से तो कुछ भी नहीं कहती, लेकिन वो मार्क से उसका पासपोर्ट मांगने लगती है। लेकिन मार्क का पासपोर्ट पहले ही खो गया था, जिस वजह से वो पुलिस वालों को पंजा लड़ा के दिखाता है कि वो एक खिलाड़ी है और वो यहाँ पे गेम खेलने के लिए आया था। लेकिन ये जाने के बाद भी पुलिस उसे नहीं छोड़ती। तभी पुलिस स्टेशन के अंदर सुमी मार्क का पासपोर्ट लेके आती है, जहाँ पे हमें पता चलता है कि सुमी मार्क की सौतेली बहन है। तब वहाँ पे सुमी मार्क को बताती है कि दरअसल हमारी मोम एक हफ्ते पहले ही गुजर चुकी है जिसे सुनने के बाद मार्क काफी ज्यादा उदास हो जाता है। उसके बाद सुमी मार्क को अपने घर ले जाती है और बच्चे अपने मामा को पहचान के बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं। लेकिन कुछ दिन सुमी के घर पे रहने के बाद एक दिन मार्क वहाँ से जाने का डिसाइड करता है, क्योंकि वो अपनी बहन पे बोझ नहीं बनना चाहता था। लेकिन घर से बाहर निकलने के बाद उसे यो के आदमी मिलते हैं, जिस वजह से मार्क उन सभी को वहाँ से भगा देता है और यो के आदमी के वापस आने की वजह से मार्क वहीं पे रहने का डिसाइड करता है। जिसके बाद मार्क उन बच्चों के साथ मिलके काफी ज्यादा इंजॉय किया करता है और मार्क वहाँ पे बच्चों के देखभाल के साथ साथ घर का सारा काम भी कर दिया करता था। लेकिन जब किम ये सब कुछ देखता है तो उसे एक आइडिया आता है कि वो मशहूर मार्क की एक सैड स्टोरी बना के और उसे दुनिया को दिखा के बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं, जिसके लिए मार्क भी मान जाता है। अगले दिन मार्क कोम्बो के पास जाके उसे पंजा लड़ाने के लिए चैलेंज करता है और उसे चैलेंज में बहुत ही आसानी से जीत भी जाता है। और वहीं किम ने जो स्टोरी को पोस्ट किया था वो स्टोरी देखते ही देखते काफी ज्यादा वायरल हो जाती है, जिस वजह से इनके पास भी बहुत सारे पैसे आ जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम किम के डैड को भी देख पाते हैं, जो कि बूढ़े होने के बाद भी काफी ज्यादा मेहनत करते हैं और यही वजह है जो किम अमीर होना चाहता है ताकि वो अपने पापा को एक आराम की जिंदगी दे सके। वहीं मार्क को एक दिन एक लेडी मिलती है जो उसे बताती है कि तुम्हारी मम तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करती थी और वो मरने से पहले भी तुम्हें ही देखना चाहती थी और सुमी तुम्हारी कोई सौतेली बहन नहीं बल्कि तुम्हारी असली बहन है। लेकिन जब मार्क को इस सब चीजों के बारे में पता चलता है तो वो सुमी पे बहुत ही ज्यादा गुस्सा करता है और यहाँ पे मार्क को ये भी पता चलता है कि उसकी मॉम ने उसे अनाथ आश्रम में इसलिए छोड़ा क्योंकि उसकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं थी और वो नहीं चाहती थी कि मेरा बेटा कोई दर दर की ठोकरें खाए। उसके बाद मार्क वहाँ से अमेरिका वापस जाने का डिसाइड करता है, जहाँ पे किम उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन मार्क किम की भी बात नहीं सुनता और वो किम को भला बुरा सुना देता है। वहीं दूसरी तरफ हम कॉम्बो को भी देख पाते हैं, जो कि पूरी मेहनत के साथ कंपटीशन की तैयारी में लगा हुआ था और कंपटीशन के लिए मार्क भी काफी ज्यादा मेहनत करने लगता है। इसके बाद हम की नाम के खिलाड़ी को देखते हैं, जो कि आज तक पंजे का मैच नहीं हारा था। उसके बाद मैच शुरू हो जाता है और सुमी के बच्चे नोटिस करते हैं कि मार्क अपना मेडल ले जाना भूल गया है, जिस वजह से उसके बच्चे मेडल को लेके बस पकड़ के उस जगह पे जाने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ जब सुमी को भी इस चीज के बारे में पता चलता है तो वो भी अपने बच्चों के पीछे उस मैच में जाने लगती है। वहीं हम की को देख पाते हैं, जो कि सभी को हरा के बड़े ही आसानी से फाइनल में पहुंच जाता है, जिस वजह से चैंग अपना सारा पैसा के के ऊपर लगा देता है। तब वहाँ पे मार्क की काबिलियत को देखने के बाद चैंग काफी ज्यादा हैरान हो जाता है, क्योंकि उसने की पे बहुत सारे पैसे लगाए थे, जिस वजह से चैंग यो से कहता है कि हमें किसी तरीके से की को जिताना होगा। तब यहाँ पे यो किम के पास जाता है और वो उसे दो मिलियन डॉलर दे के कहता है कि तुम्हें यहाँ पे मार्क को हरवाना होगा। तब वहाँ पे किम भी वो उतने सारे पैसे ले लेता है और वो मार्क के पास जाके उस मैच को हारने के लिए कहता है। लेकिन मार्क ने सुमी के बच्चों से प्रॉमिस किया था कि वो इस मैच को जीत के आएगा, इसलिए वो उस पैसे को लेने से मना कर देता है।
जिस वजह से वो मैच को जीतने के लिए वहाँ पे वापस चला जाता है। लेकिन जब यो के आदमियों को पता चलता है कि मार्क ही इस मैच को जीतने वाला है तो वो किम के पास जाके उसकी हड्डियां तोड़ने लगते हैं। लेकिन तभी वहाँ पे मार्क भी पहुंच जाता है, जो कि उनसे फाइट करके किम को बचा लेता है, जिस वजह से किम भी यहाँ पे पैसों का लालच छोड़ के मार्क को इस मैच को जीतने के लिए कहता है। जिसके बाद मार्क और की के बीच में जोरदार मैच स्टार्ट हो जाता है, जहाँ पे पहले तो की किसी तरीके से मार्क का अंगूठा मोड़ के चीटिंग की वजह से उससे जीत जाता है। लेकिन जब उन दोनों के बीच में फाइनल मैच होता है तो मार्क यहाँ पे अपना भांजा और भांजी की शक्ल देखने के बाद काफी ज्यादा मोटिवेट हो जाता है, क्योंकि उसने इस मैच को जीतने के लिए अपने दोनों छोटे भांजे भांजी से वादा किया था। जिसके बाद वो की को बड़ी मुशक्कत से हरा देता है और मैच को जीतने के बाद वो सबसे कहता है कि मैं अपनी मॉम से बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ, जिस वजह से वहाँ पे खड़े सभी लोगों के आंखों में आंसू आ जाता है और ये मूवी यहाँ पे खत्म हो जाती है।